इस चैनल पे हम आपको डेली जॉब अपडेट्स दे रहे हैं। आज हम आपको चार जॉब अपडेट्स के बारे में इंफॉर्मेशन देंगे, लेकिन उससे पहले दो बातें। एक तो इस चैनल को सब्सक्राइब करो, तब जाके आपको डेली नोटिफिकेशन मिलेगी। और दोस्तों ये हमारे कुछ कोर्सेज एप्लीकेशन पे चल रहे हैं, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, आपको लिंक मिलेगी, लिंक के थ्रू आप डायरेक्टली जाके ज्वाइन कर सकते हैं। और ये भी आपको बताना है कि FAA और JKPSI का मॉक टेस्ट शेड्यूल आपके सामने है, तैयारी अच्छे से कर लीजिए। ऐसा समझ लीजिए कि ये आपका असली एग्जाम है, इसको सीरियसली लीजिए। जो कमजोरी लग रही है अपने सिलेबस में वो उसको कवर कीजिए, रिवाइज ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए और टेस्ट देने के बाद टेस्ट एनालिसिस ज़रूर देखना, ताकि आपको पता चले कि आपने गलती कहाँ करी हुई थी। अपना रैंक भी देख लीजिए, अपना स्कोर भी देख लीजिए और धीरे धीरे आपकी रैंक, आपका स्कोर ग्रो होता जाएगा, आपके सामने रिजल्ट होगा। फिलहाल के लिए कुछ नहीं करना है, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है, इस बैच को ज्वाइन कर लीजिए, या अगर आपने अलग अलग ज्वाइन किया हुआ है तो आपको ज्वाइन करने की जरूरत नहीं, आपको अपने ही बैच में ये टेस्ट सीरीज मिलेगी अपने अपने कोर्स के रिलेटेड। अब हम बात करते हैं चार जॉब अपडेट्स के बारे में। एक तो NABARD से पोस्ट्स आए हुए हैं दोस्तों, डेवलपमेंट असिस्टेंट की 177 पोस्ट्स, और यहाँ पे आप देख लीजिए डेट कब है एप्लीकेशन का, लास्ट डेट कब होगा, मिनिमम एज के बारे में, मैक्सिमम एज के बारे में, क्वालिफिकेशन भी देख लीजिए यहाँ पे लिखा हुआ है, और टोटल पोस्ट तो बोला मैंने आपको 177 है। चलिए इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन को एक बार हम देखते हैं। ये रही NABARD की तरफ से ऑफिशियल नोटिफिकेशन, आप देख सकते हो। डेवलपमेंट असिस्टेंट के 173 पोस्ट्स, डेवलपमेंट असिस्टेंट हिंदी के 4 पोस्ट्स। ये है आपके सामने age limit, age limit minimum qualification graduation है और 50% होने चाहिए। यहाँ पे भी आपकी ग्रेजुएशन 50% और आपको इंग्लिश या हिंदी का इलेक्टिव सब्जेक्ट होना चाहिए। ये चीज़ें आप खुद भी पढ़ सकते हो, आपके सामने सारी चीज़ें हैं। पे स्केल के बारे में बात है, ऑनलाइन एप्लीकेशन कब होगा स्टार्ट और लास्ट डेट कब होगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि अभी तक डिटेल्ड नोटिफिकेशन नहीं आई हुई है, जिसमें state wise, category wise vacancy, educational qualification क्या होगा, एज क्या होगा, एप्लीकेशन फी क्या होगा, सिलेक्शन प्रोसीजर क्या होगा और इसी तरह बाकी चीजें। उसके लिए दोस्तों अभी डिटेल्ड एडवर्टाइजमेंट नोटिफिकेशन नहीं आई हुई है, लेकिन आएगी। इस वेबसाइट पे आप जाके इस वेबसाइट पे चेक कर सकते हैं। और इस चैनल को अगर आप सब्सक्राइब करेंगे तो हम आपको टाइम टू टाइम अपडेट्स तो देते ही हैं। चैनल को इसीलिए बोल रहे हैं सब्सक्राइब करके रखो ताकि आपको टाइम टू टाइम अपडेट्स मिले। तो चलिए अब हम आपको और पोस्ट्स के बारे में जानकारी देते हैं। दूसरा अपडेट है आपके सामने, सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्सेस ने दोस्तों 540 वैकेंसीज को आउट किया हुआ है। असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर और हेड कांस्टेबल के ये पोस्ट्स हैं दोस्तों। एप्लीकेशन फी इतना है, इंपॉर्टेंट डेट्स कब होगा, कब होगा स्टार्ट, लास्ट डेट कब होगा वो आपके सामने है। अभी काफ़ी टाइम है फॉर्म भरने में और एज लिमिट आपके सामने है। और यहाँ पे अच्छा एज रिलैक्सेशन कुछ दी जाएगी, वो आपको डिटेल्ड नोटिफिकेशन में बताया हुआ होगा इन्होंने। और ये भी चीज़ें हैं, क्वालिफिकेशन क्या है आपके सामने है और ये क्या पोस्ट्स हैं। चलिए अब हम आपको और एक अपडेट दिखाते हैं, फिर लास्ट में डिटेल्ड वाली नोटिफिकेशंस इनकी आपको दिखाते हैं, ठीक है ना। पहले अपडेट्स की बात करते हैं।
आपके सामने है और एक अपडेट आर्म्स ऑर्डिनेंस कॉर्प्स ने दोस्तों वैकेंसीज को आउट किया, 3068 वैकेंसीज को आउट किया हुआ है। यहाँ पे इंपॉर्टेंट डेट्स अभी तक नहीं आई है, नोटिफिकेशन में जल्दी आपको दी जाएगी। और ये भी है एज लिमिट क्या है दोस्तों, 18 से 25, और कुछ एज रिलैक्सेशंस भी है, वो डिटेल्ड नोटिफिकेशन में होगी। और इसमें जो पोस्ट नेम है ट्रेड्समैन, फायरमैन और जूनियर ऑफिस असिस्टेंट, इनके इतने पोस्ट्स हैं। और इसके बाद का अपडेट जो है वो है फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया से 5043 पोस्ट्स को आउट किया गया है दोस्तों। और आप देख लीजिए एप्लीकेशन फ़ी के बारे में बताया हुआ है, कब होगा स्टार्ट ऑनलाइन डेट अप्लाई करने का, 6/9/2022 से आप अप्लाई कर सकते हो, और कब तक, 5/10/2022 तक। और अभी तक ये चीज़ें नहीं आई तो आपको जल्दी बता दिया जाएगा, और हम भी चैनल पे तो आपको डेली जॉब अपडेट्स दे ही रहे हैं। और उसके अलावा एज लिमिट भी आप देख लीजिए, अलग अलग एज लिमिट है, और क्वालिफिकेशंस भी आप देख सकते हो किसी जगह। अच्छा एक बात कहूँगा, अभी मैं आपको दिखाता हूँ, वेट वेट। अच्छा यहाँ पे आप देख लीजिए, ये इतने सारे हैं, इतने सारे पोस्ट्स हैं, इनमें आप अप्लाई कर सकते हो। इसमें अगर आप ढूंढ रहे हो कि सिर्फ सिंपल ग्रेजुएशन कहाँ पे है, और अगर हम नॉर्थ जोन की बात करें, क्योंकि जे एंड के आपको नॉर्थ जोन में ही मिलेगा, तो यहाँ पे अगर बात करें तो एजी जनरल और एजी डिपॉट, एजी का मतलब होता है assistant grade, assistant grade general और असिस्टेंट ग्रेड डिपार्ट में दोस्तों क्वालिफिकेशन जो है वो है ग्रेजुएशन। बस आपको थोड़ी सी कंप्यूटर नॉलेज होनी चाहिए और सिंपल ग्रेजुएशन, आप अप्लाई कर सकते हो इन पोस्ट्स के लिए। चलिए अब वैसे डिटेल्ड नोटिफिकेशन आप खुद भी पढ़ सकते हो, लेकिन फिर भी हम एक बार आपको दिखा ही लेते हैं। या हम एक काम करेंगे, एक काम करेंगे डिटेल्ड नोटिफिकेशन हम आपको टेलीग्राम पे भेजेंगे। इसी चैनल के नीचे बहुत सारे कोर्सेज का तो लिंक है, लेकिन टेलीग्राम के भी लिंक होगा। टेलीग्राम के थ्रू आप हमारी टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कीजिए, वहां पे खुद ही डिटेल्ड नोटिफिकेशन पढ़ लीजिए। एक बार चलो हम दिखाई लेते हैं, रुकिए। ये आप देख सकते हैं दोस्तों, ये है दोस्तों असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर और हेड कांस्टेबल जो मैंने आपको अभी बोला, सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स की बात। इसका जो डेट है ऑनलाइन एप्लीकेशन भरने का वो अभी ट्वेंटी सिक्स्थ सितंबर को स्टार्ट होगा, ठीक है ना, और ट्वेंटी फाइव अक्टूबर को एंड होगा इसका। और बाकी चीज़ें आप देख लीजिए, पे स्केल क्या है आपके सामने है, ये अदर पे स्केल की बात है। आप सिटीज़न होने चाहिए इंडिया के, बस ऐसा नहीं है कि ये अलग किसी स्टेट का है, ये सेंट्रल का जॉब है। आप यहाँ पर आप वैकेंसीज देख सकते हो, number of the name of the post क्या क्या है, ये चीज़ें आप अगर मैं पढ़ूंगा तो एक घंटा लग जाएगा, लेकिन ये आप खुद ही भी देख सकते हो, ज़्यादा कुछ सवाल नहीं होगा। अगर कुछ सवाल है तो नीचे कमेंट सेक्शन में बता दो, हम आपको उस सवाल का जवाब तो देंगे, क्वेरी का जवाब तो देंगे। एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस दोस्तों आपके सामने है, एज लिमिट आपके सामने है, ये सारी चीज़ें आप अच्छे से देख सकते हो। फिजिकल स्टैंडर्ड्स में आपके सामने हाइट इतनी होनी चाहिए, फिजिकल स्टैंडर्ड्स में आपके सामने है चेस्ट इतना होना चाहिए, वेट इस हिसाब से। बाकी एसेंशियल क्वालिफिकेशंस क्या है वो भी देख लेना, वो भी देख लेना। यहाँ पे कंप्यूटर नॉलेज भी आपको होनी चाहिए, मेडिकल स्टैंडर्ड टैटू नहीं होना चाहिए इतना बड़ा लगा हुआ, ठीक है ना, और आईसाइट ठीक ठाक होनी चाहिए, और यही चीज़ें हैं इसमें। बाकी तो बाकी तो डिस्क्वालीफाई आप हो जाओगे इन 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 चीज़ों की वजह से। और फिर यहाँ पे कैसे अप्लाई करना है वो भी आप देख लीजिए। अच्छा, जे एंड के है यहाँ पे इस जोन में, ये है दोस्तों CISF नॉर्थ जोन। तो नॉर्थ जोन की बात है, यहाँ पे आप देख सकते हो, ये है name of application receiving centres, ठीक है ना। और आप ये यहाँ पे लास्ट डेट है आपके सामने, एप्लीकेशन फ़ी कितना है वो भी आप देख सकते हो। ओके ओके <clears throat> हम्म उसके बाद एडमिशन टू द एग्जामिनेशन के बारे में यहाँ पे है, पढ़ लीजिए। रिक्रूटमेंट प्रोसेस क्या होगा, ये है आपका हाइट बार टेस्ट होगा, फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा। ये फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट के बाद डॉक्यूमेंटेशन के बाद दोस्तों आपका रिटन एग्जामिनेशन होगा, और रिटन एग्जामिनेशन में आपका ये सिलेबस होगा। आपने ये सिलेबस बहुत बार तो चीज़ें पढ़ी हुई हैं और ये चीज़ें आपने पढ़ी हुई हैं तो जाके फॉर्म भर लीजिए और अप्लाई कीजिए। ओके, ठीक है ना। यहाँ पे फिर उसके बाद मेडिकल टेस्ट होगा, स्किल टेस्ट होगा, और चलिए उसके बाद आप ये चीज़ें देख सकते हो। कुछ खास नहीं है इधर, यहीं तक मेन मेन इंफॉर्मेशन जो है ऊपर ऊपर से मैंने आपको बता दी। चलिए और एक नोटिफिकेशन पे आते हैं। एक, एक और नोटिफिकेशन जो आपके सामने है दोस्तों वो आप देख लीजिए। आर्मी ऑर्डिनेंस कॉप्स के बारे में बात हो रही है। यहाँ पे कुछ मेन मेन बातें हैं, ये आप खुद ही देख सकते हो। चलिए हम आपको लास्ट वाली नोटिफिकेशन दिखाते हैं। ये रही दोस्तों food corporation of India FCI की डिटेल्ड नोटिफिकेशन, जोन वाइज और पोस्ट वाइज वैकेंसीज आप देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है ना। अच्छा, ये चीज़ें तो आप पढ़ सकते हो। हम इस पीडीएफ क्या इन सारी पीडीएफ्स को हम टेलीग्राम चैनल पे डाल देंगे और एप्लीकेशन पे भी डाल देंगे। हमारे इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक्स मिलेगा, टेलीग्राम का भी, ऐप का भी और कोर्सेज का भी लिंक मिलेगा दोस्तों। कोर्स को जाइए और ज्वाइन कीजिए, टेलीग्राम को भी ज्वाइन कीजिए, वहां पे आपको ऐसे अपडेट्स की पीडीएफ्स दिया करेंगे हम। ओके दोस्तों, इसी वीडियो में यही बताना है। बाय बाय से पहले ये भी कहना चाहता हूं, नीचे कमेंट सेक्शन में अपना सवाल रख लीजिए, अगर कुछ चीज़ें समझ नहीं आती कोशिश करेंगे हम आपके सवाल को जवाब देने की। बाय।